फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। चलिए देखते हैं आज ईश्वर का क्या संदेश है, आपके लिए क्या कहना चाहते हैं, ईश्वर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं। राधे कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, राधे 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 कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, राधे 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 कृष्णा राधे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, राधे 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 कृष्णा राधे कृष्णा। ओके तो पहला कार्ड आया है द बुद्धा. वाओ, जो भी व्यूअर्स हैं इस वक्त देख रहे हैं वो बहुत ही प्योर सोल है, मुझे ऐसा फील हो रहा है, बहुत हाईली अवेकन सोल है। यहाँ पे आप मोक्ष की तरफ बढ़ रहे हैं, आप मोक्ष प्राप्ति की जर्नी में हैं, आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं। देखिए मैंने ये कार्ड रीड नहीं किया था बट मुझे एनर्जी ऐसी ही फील हुई थी कि आप जो भी व्यूअर्स हैं वो बहुत ही प्योर सोल हैं, स्पिरिचुअल जर्नी में हैं आप, detachment from worldly temptations. Okay, तो यहाँ पे आप, क्योंकि आप मोक्ष प्राप्ति की जर्नी में हैं तो यहाँ पे आपको डिटैचमेंट की प्रैक्टिस करने के लिए कहा जा रहा है। आपको थ्री डी वर्ल्ड की चीज़ों से अटैचमेंट नहीं रखना है, आपको अपना सभी कर्म करने हैं, कर्म तो करते ही रहने हैं जो ईश्वर ने आपको इस जर्नी में दिए हैं, लेकिन उसके साथ साथ आपको डिटैचमेंट भी फॉलो करना है, किसी से अटैच नहीं होना है, कर्म करते रहिए, लेट कर्म करके let go कर कीजिए। ओके, आप readiness and ability to pass knowledge on to others. Okay, wow, देखिए तो यहाँ पे आपको ये कहा जा रहा है कि आपने इस वक्त, आपने अभी तक बहुत ज्ञान प्राप्त कर लिया है अपनी जर्नी में, अब समय आ चुका है कि आपको ये ज्ञान दूसरों तक पहुंचाया जाए। ओके, ये ऐसे व्यूअर्स हैं जिन्हें अभी तक सोल पर्पस नहीं मिला है, तो यहाँ पे आपको ये कहा जा रहा है कि आपको, आपने अपनी जर्नी में जितना ज्ञान अर्जित किया है इस वक्त, वो ज्ञान आप दूसरों के साथ शेयर करना शुरू कीजिए। ओके, आप जिस भी तरीके से कर सकते हैं, बहुत सारे माध्यम है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, सोशल मीडिया है काफ़ी, तो आपको जिस तरीके से इंट्यूटिवली फील हो वहाँ आप अपना ज्ञान शेयर करना शुरू कीजिए। अभी मैंने ट्रिपल टू भी देखा तो ये कंफर्मेशन है कि डेफिनेटली आपको, आपने जो नॉलेज गेन की है ना वो आपको शेयर करना है। ओके, और यहाँ पे लॉर्ड बुद्धा की आपको ब्लेसिंग्स हैं इस काम के लिए। आप जब भी शुरू करें या अभी से इस रीडिंग से आप लॉर्ड बुद्धा को thank you बोलिए, या आपके जो भी इष्ट है ना उन्हें आप धन्यवाद कीजिए कि आपको ये ब्लेसिंग दी जा रही है, आपको ये अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि आप दूसरों को अपना ज्ञान बांट सके, क्योंकि जब तक ईश्वर की इच्छा नहीं होती है तब तक हम आ, अपना ये सोल पर्पस नहीं कर पाते हैं। तो ईश्वर की आप पर अपार कृपा है। देखिए कितनी पीसफुल है, कितनी स्टिलनेस है इनके फेस पर। तो आपके भी यही, आपकी भी यही सिचुएशन, आप भी इसी सिचुएशन में आगे बढ़ रहे हैं मोक्ष प्राप्ति की तरफ। आप आने वाले समय में बहुत बड़े मेंटोर होंगे जो आप गाइड करेंगे लोगों को और बहुत मोक्ष के लिए आप गाइड करेंगे, ओके, स्पिरिचुअलिटी के लिए गाइड करेंगे। यहाँ पे कोई ऐसे व्यूअर्स हैं जो बहुत ध्यान करते हैं, ओके, जिनका क्राउन चक्रा पूरी तरीके से एक्टिवेट है। ये सभी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, कुछ स्पेसिफिक जब भी ये रीडिंग आप तक पहुंचेगी कुछ ऐसे स्पेसिफिक व्यूअर्स हैं जो पूरी तरीके से अवेकन हो चुके हैं, ओके, उनके सभी चक्रास ओपन हो चुके हैं, मोक्ष के लिए रेडी हैं, वो मोक्ष प्राप्ति के लिए पूरी तरीके से रेडी है। ये जन्म, ये जो लाइफ, ये जो बर्थ है, उनका लास्ट बर्थ रहेगा, क्योंकि जब मोक्ष प्राप्ति तक आप आ चुके हैं तो डेफिनेटली ये लास्ट बर्थ ही है आपका, ओके। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या मैसेज है। यूनिवर्स प्लीज़ बताइए क्या मैसेज है और क्या गाइडेंस है मेरे व्यूअर्स के लिए। सूर्य देवता, wow, thank you, thank you. देखिए आज देखिए मैं रीडिंग कर रही हूँ, आज संडे है और संडे के दिन ही, रविवार के दिन सूर्य देवता का पधारना। तो thank you, thank you, thank you so much Surya भगवान जी, आपकी ब्लेसिंग्स के लिए थैंक यू सो मच। तो क्या कह रहे हैं सूर्य देवता, honour, status and fame, wow. यहाँ पे आप जो व्यूअर्स इस रीडिंग को देख रहे हैं, आपका नेम फेम बढ़ेगा, आपका प्रोफेशनल स्टेटस बढ़ेगा, आप प्रोफेशनली आप बहुत ग्रो करेंगे और सोसाइटी में भी आपका नेम फेम बहुत बढ़ेगा, क्योंकि आप बहुत अच्छे कर्म कर रहे हैं, आपके डूइंग्स बहुत अच्छी हैं, ओके, आप सही पाथ पर हैं, आप ईश्वर के प्राप्त मार्ग, ईश्वर प्राप्ति के मार्ग पर हैं, डिवोशन के मार्ग पर हैं। तो जब आप यहाँ पे आप अपना कर्म अच्छे से कर रहे हैं, अपना नॉलेज शेयरिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए सूर्य भगवान जी आपका, आपको भी अबंडेंस दे रहे हैं, आपको ब्लेसिंग दे रहे हैं आपके गुड कर्मास के लिए। और आप ये देख पा रहे हैं सेकंड मैसेज क्या है, रीयूनियन विद वंस बिलव्ड। तो यहाँ पे आपका रीयूनियन हो रहा है, ओके। अगर आप अपने लव एंगल से इस रीडिंग को देख रहे हैं, आपके मन में जो भी पर्सन है उनके साथ आपका रीयूनियन डेफिनेटली होगा। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये कार्ड्स कह रहे हैं, इसी सूर्य भगवान जी कह रहे हैं, ईश्वर आपको कह रहे हैं कि आप घबराएं नहीं, आप परेशान ना हो और बिल्कुल भी स्ट्रेस में ना जाएं कि आपका रीयूनियन होगा कि नहीं होगा इस बर्थ में। डेफिनेटली आपका रीयूनियन होगा, आप मोक्ष के, मोक्ष प्राप्ति की जर्नी में हैं। और मुझे अभी ये इंट्यूशन भी आ रहा है कि आप जब मोक्ष प्राप्ति की जर्नी में हैं और ये रीयूनियन का कार्ड आना, तो ये इस बात का इंडिकेशन है कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं डेफिनेटली, ओके। तो आपका रीयूनियन तो होना ही होना है, बहुत जल्दी होना है। और कुछ अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में नहीं हैं तो यहाँ पे आप जिनसे बिछड़े हुए थे, कुछ ऐसे आपके लव्ड वंस थे जो जिनसे आप काफ़ी लंबे समय से दूर थे, ओके, डिस्टेंस था आपका, मिल नहीं पा रहे थे, तो अब वो डिस्टेंस ख़त्म होगा, आप मिल पाएंगे, ओके, और बहुत अच्छा एक कम्युनिकेशन होगा, फिर से एक कम्युनिकेशन आपका फिर से स्टार्ट होगा, आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा होगा। Freedom from disease and ailments, अगर आपकी कोई बीमारी लंबे समय से चल रही है ना, तो सूर्य देवता के आशीर्वाद से, आपके इष्ट देव भगवान जी के आशीर्वाद से, ईश्वर के आशीर्वाद से वो डिजीज़ ख़त्म हो रही है। हीलिंग एनर्जीज आपको प्रोवाइड की जा रही हैं, ओके, यूनिवर्स की तरफ से वो हीलिंग एनर्जी आपकी तरफ सेंड की जा रही है, हीलिंग एंजल्स की तरफ से आपको वो एनर्जी सेंड की जा रही है ताकि आप तुरंत जल्दी से जल्दी इस डिजीज़ से बाहर निकल सकें, ओके। और यहाँ पे मुझे जस्ट इंट्यूशन आई कि अगर आप बहुत ज़्यादा थिंकिंग पैटर्न आपका बहुत गलत चल रहा था, नेगेटिव था, ओवर थिंकिंग करते थे, तो वो भी यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। General vitality, respect and power, आपका रेस्पेक्ट, आपकी पावर बढ़ेगी यहाँ पे, ओके। और बहुत जल्दी आप ग्रो करेंगे यहाँ पे, आपकी लाइफ में बहुत ग्रोथ आ रही है, अबंडेंस आ रही है, फुलफिलमेंट आ रही है। आप जिस भी एरिया में जो आप सक्सेस चाहते थे ना, वो सक्सेस आपकी लाइफ में आ रही है इस वक्त, ओके फ्रेंड्स। और देखते हैं नेक्स्ट क्या मैसेज है। और नेक्स्ट कार्ड आया है गरुड़ देवता। और मैं जब भी गरुड़ देवता जी का कार्ड आता है तो मैं यही कहती हूँ कि जब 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 गरुड़ देवता रीडिंग में आते हैं तो ये इस बात का इंडिकेशन होता है। मैंने अभी सेवन फाइव सेवन देखा, तो ये इस बात का इंडिकेशन है कि आपकी लाइफ से नेगेटिविटी पूरी तरीके से ख़त्म हो रही है। अगर आप विष्णु भगवान जी के भक्त हैं तो आपकी भक्ति बढ़ रही है और आपकी भक्ति में जो भी बाधा आ रही है, ओके, आपकी भक्ति में जो भी बाधाएं क्रिएट की जा रही हैं नेगेटिव नेगेटिविटी के थ्रू, एविल एनर्जीज के थ्रू, तो वो बाधा को गरुड़ गरुड़ जी ख़त्म कर रहे हैं, उन्हें उन्हें नष्ट कर रहे हैं आपके जीवन से। आपके जीवन में जो भी बाधाएं आ रही है ना, आपको भगवान के भगवान से कनेक्ट होने में जो बाधाएं आ रही है उसे ख़त्म कर रही है और आपका डिवोशन बढ़ रहा है, आपका डिवोशन बढ़ाया जा रहा है, आपको भक्ति की तरफ ले जाया जा रहा है। और उस मार्ग में जो भी नेगेटिविटीज़ आपके ऊपर अटैक कर रही हैं, आपको करने नहीं दे रही हैं, आपको भक्ति के मार्ग में बढ़ने नहीं दे रही हैं, आपको कंफ्यूज कर रही हैं किसी भी तरीके से, तो उस कंफ्यूजन को ख़त्म किया जा रहा है गरुड़ भगवान जी के द्वारा। और आपको प्रोटेक्शन दी जा रही है हर तरह की नेगेटिविटी से। देखिए प्रोटेक्शन इस तरीके से दिया जा रहा है कि कोई भी नेगेटिविटी आपको हार्म नहीं कर सकती है।
और यहाँ पे अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं और आपको या आपके कोई लव्ड वन है जो इस वक्त ट्रैवलिंग कर रहे हैं और आपको उनकी फ़िक्र हो रही है तो यहाँ पे देखिए ये आपको अश्योरेंस दिया जा रहा है कि आप और आपके लव्ड वन सिक्योर हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप पूरी तरीके से और आपके लव्ड वन पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड हैं, ओके। और यहाँ पे improved stability to serve God, तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि आप ईश्वर के, ईश्वर को सर्व करने के लिए पूरी तरीके से रेडी हैं। ईश्वर को सर्व करने का मतलब है कि ईश्वर की बनाए, ईश्वर के बनाए हुए प्राणियों के स, की सेवा करने के लिए आप पूरी तरीके से रेडी हैं। आपने जो अपना ज्ञान पाया है या आप जो भी इंट्यूटिवली आप फील करते हैं ना, उस काम को करने के लिए आप पूरी तरीके से रेडी हैं। आप अपना सोल पर्पस करने के लिए पूरी तरीके से रेडी हैं, ओके। आपको इस बात के लिए तैयार कर दिया गया है ईश्वर के द्वारा। और अगर आप सोल पर्पस कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे अप्रिशिएट किया जा रहा है और आपका सोल पर्पस ग्रो करेगा, बहुत जल्दी यहाँ पे ग्रो करेगा। और अगर सोल पर्पस आपको नहीं मिला है तो बहुत जल्दी आपको ईश्वर आपके सोल पर्पस तक पहुँचाएंगे, ओके। आपको चिंता नहीं करनी है कि आपका क्या सोल पर्पस है, क्या करना है आपको, ओके। उसके लिए आपको कोई कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ ईश्वर से प्रार्थना करनी है। ईश्वर सही समय आने पर, डिवाइन टाइम आने पर आपको आपके सोल पर्पस तक ज़रूर पहुंचा ही देंगे। एक लास्ट मैसेज और देखते हैं, ईश्वर का क्या मैसेज है लास्ट। भद्रकाली, वाओ, अगेन काली माँ का मैसेज। वर्ल्डली पावर, तो यहाँ पे आपको बहुत पावरफुल बनाया जा रहा है, ओके। पावरफुल आपको फिजिकली, माँ काली जो है, माँ भद्रकाली आपको फिजिकली, मेंटली, स्पिरिचुअली, फाइनेंशियली हर तरह से स्ट्रांग बना रही हैं, है ना। आपको ऐसी एनर्जी में लेकर आ रही हैं कि कोई आपको हरा ना सके, कोई नेगेटिविटी के थ्रू आप ट्रिगर ना हो सके। इस तरह की एनर्जी में माँ काली आपको लेकर आ रही हैं। अभी मैंने देखिए इलेवन इलेवन देखा तो इस बात का कंफर्मेशन है, डेफिनेटली इस रीडिंग में माँ काली की भी प्रेजेंस है। Thank you, thank you, thank you so much, thank you so much mama, thank you. और यहाँ पे आपको ना एकदम खुश हैप्पीनेस वाली एनर्जी में लेकर आ रही हैं काली माँ। आपकी लाइफ से नेगेटिविटी ख़त्म कर रही हैं। देखिए आपके लिए यहाँ पे गरुड़ देवता, भद्र काली माँ सभी काम कर रहे हैं आपकी लाइफ से नेगेटिविटी निकालने के लिए, क्योंकि आप मोक्ष प्राप्ति की जर्नी में हैं और अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो आपके लाइफ से सब नेगेटिविटी ख़त्म हो रही है, रिमूव हो रही है, रिलीज़ हो रही है कार्मिक एनर्जीज। आपको फियरलेस बनाया जा रहा है इस कर्म क्षेत्र में, आपको फियरलेस बनाया जा रहा है। आपके सामने अब जो भी नेगेटिविटी आ रही है ना, उसका आप उसको आप फेस करने के लिए आपको रेडी किया जा रहा है और आप रेडी हैं पूरी तरीके से, ओके। आप इतनी पावरफुल एनर्जीज में आ चुके हैं कि कोई नेगेटिविटी आपका कुछ नहीं कर सकती है। हो सकता है आप कुछ प्रोटेक्शन ले रहे हो, माँ काली का कवच कर रहे हो, तो ये बहुत आप, ये अगर आप माँ काली का कवच, माँ काली का जाप कर रहे हैं, अपने जिस, जिन भी इष्ट का नाम जप कर रहे हैं, कवच कर रहे हैं, तो वो यहाँ पे काम कर रहा है, ये इस बात का कंफर्मेशन है। और देखिए अगेन यहाँ पे आया access to feminine powers and virtues. यहाँ पे आपकी फेमिनाइन एनर्जीज को बैलेंस किया जा रहा है। अभी तक आपकी फेमिनाइन एनर्जीज थी जो सप्रेस थी, उसे आप, आप बहुत ज़्यादा ना रूड हो गए थे, आपका लोगों के प्रति बिहेवियर बहुत रूड हो गया था, आप अपने इमोशंस भी शो नहीं करते थे, ओके, इमोशंस आप छुपा लेते थे, किसी को कहते नहीं थे, तो ये बातें अब आपकी ख़त्म हो रही हैं और आपको एक शक्ति की एनर्जी में लेकर आया जा रहा है माँ काली की, माँ काली के आशीर्वाद से। ओके फ्रेंड्स, तो आप बहुत प्योर सोल हैं, बहुत पावरफुल, पावरफुल सोल हैं, तभी यहाँ माँ काली आपको इतनी पावरफुल एनर्जीज में लेकर आ रही हैं। ओके, गॉडेस ऑफ डार्कनेस, तो आपकी डार्कनेस यहाँ पे ख़त्म कर रही हैं काली माँ। जो भी नेगेटिविटीज़ थी ना, वो ये नेगेटिविटीज़ आपको इस वक्त हो सकता है साइकिकली भी आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रही हो किसी भी तरीके से, तो ये अब जो है ना नेगेटिविटी को माँ काली ख़त्म कर रही हैं। माँ भद्रकाली आपकी इस नेगेटिविटी को आपकी लाइफ से, आपके माइंड बॉडी सोल से ख़त्म कर रही हैं, आपके ऑरा की क्लीनिंग कर रही है माँ काली। ओके, आपका ऑरा मुझे यहाँ पे फील हो रहा है कि कुछ ऐसी नेगेटिविटी, नेगेटिविटीज़ थी जिन्होंने आपके ऑरा को भी इम्पैक्ट किया था, जिसकी वजह से आप मैनिपुलेट हुए, लेकिन अब आपके इस नेगेटिविटी को माँ काली ख़त्म कर रही है। ओके, मेरा अभी ध्यान इस एक लास्ट कार्ड है वहाँ पे जा रहा है, वो मैं आपको दिखा देती हूँ। दुर्गा देवी और गणेशा। ओके, ये दो कार्ड पर मेरा ध्यान कंटिन्यूसली जा रहा था, तो देख लेते हैं क्या मैसेज देना चाहती हैं दुर्गा माँ। आपकी पर्सनल एम्पावरमेंट बना बढ़ा रही हैं। देखिए अगेन आप माँ के जिस भी स्वरूप को मानते हैं, यहाँ पे आपकी शक्ति को बढ़ाया जा रहा है, आपकी अंदर अंदरूनी शक्ति को, अंदरूनी शक्ति को आपको बढ़ाया जा रहा है। ओके, और आप अभी तक अपने आप को इग्नोर कर रहे थे ना, आप सेल्फ लव नहीं कर रहे थे, आप सिर्फ गिव, आप सिर्फ दे ही दे रहे थे, तो उस एनर्जी से आपको बाहर निकाला जा रहा है। पहले आपको कहा जा रहा है कि खुद पर ध्यान दीजिए, खुद पर फोकस कीजिए, सेल्फ लव कीजिए, खुद की ग्रोथ पर ध्यान दीजिए। जब आप खुद फुलफिल होंगे तभी आप दूसरों को दे पाएंगे ना, तो ये आपको दुर्गा देवी कह रही हैं। और आपकी स्पिरिचुअलिटी को बढ़ा रहे हैं, स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअलिटी में आपकी ग्रोथ हो रही है, आपकी साइकिक एबिलिटीज़ अनलॉक होने वाली हैं माँ दुर्गा के आशीर्वाद से। और देखिए अगेन यहाँ पे मैंने देखा नहीं था मैसेज पर suppression of negative negative psychic influences तो जो आपके अंदर की नेगेटिविटीज़ थी ना, कुछ ऐसे साइकिक इन्फ्लुएंस आपको किया गया था, वो यहाँ पे सरफेस पे आ सकता है। तो यहाँ पे वो सरफेस पे इसीलिए आएगा क्योंकि माँ यहाँ पे उसको रिलीज़ करने वाली हैं, ओके? जो भी नेगेटिव थॉट पैटर्न्स है वो रिलीज़ होंगे। और लास्ट में गणेश जी का thank you thank you thank you Ganesha. ये ये कार्ड मुझे यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि आपकी लाइफ से जो भी ऑब्स्टिकल्स है ना, वो गणेशा यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं। गणपति जी आपकी लाइफ में जो भी ऑब्स्टिकल्स थे, आपके जीवन पथ में, आपकी जर्नी में जो भी ऑब्स्टिकल्स थे, वो ख़त्म करके पीस, हैप्पीनेस, प्रॉस्पेरिटी लेकर आ रहे हैं। आपको मेंट देखिए यहाँ पे रीडिंग में जो भी आए हैं, जो भी इष्ट भगवान जी आए हैं, ईश्वर आए हैं, वो सभी आपकी मेंटल, फिजिकल, स्पिरिचुअल पावर को बढ़ाने के लिए आए हैं। आपको यहाँ पे बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, ओके? आप अकेले नहीं हैं इस जर्नी में, पूरी, पूरा यूनिवर्स आपके साथ है। आप अपने जिन भी इष्ट को मानते हैं वो हर वक्त हर क्षण आपके साथ है। Success in initiating new ventures, आप जो भी काम करना चाहते हैं ये आप, ये श्री गणेश उसका शुभारंभ हो चुका है, ओके? जो आप काम करना चाहते हैं ना, ये कार्ड दे करके, ये मैसेज दे करके गणेशा ने ये आपको आशीर्वाद दिया है कि आप पूरी तरीके से शुरू कर सकते हैं। आपको ब्लेसिंग दे रहे हैं गणेश जी कि ये काम आप जो शुरू करना चाहते हैं जल्दी से जल्दी शुरू कर दीजिए, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी, ग्रोथ मिलेगी, पावर मिलेगी, नेम फेम रिस्पेक्ट जो आप चाहते हैं वो सभी आपको यहाँ पे गणेशा प्रोवाइड करेंगे, ओके? तो
ये थी आज की रीडिंग आपके लिए, Ishwar Ka Sandesh आपके लिए बहुत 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 पॉजिटिव, बहुत ब्लेसिंग्स के साथ। I hope आपको अच्छी लगी हो। यहाँ पे किसी व्यूअर का जो है थ्रोट चक्रा ब्लॉक है, क्योंकि अभी तक मेरा थ्रोट चक्रा में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, बट रीडिंग कंप्लीट होते होते मेरा थ्रोट चक्रा भी ब्लॉक हो रहा है। तो आप यहाँ पे अपने आप आपके थ्रोट चक्रा पर यहाँ पे काम करने की ज़रूरत है। अगर आप लव रीडिंग के लिए देख रहे हैं तो आपका आपका और आपके पर्सन का दोनों में से किसी का थ्रोट चक्रा ब्लॉक है तो प्लीज़ अपने थ्रोट चक्रा पर काम कीजिए और ओम सरस्वती नमः ये मंत्र का चैंट कीजिए आप, ओके? डेली कीजिए जब तक आपको रिलीफ ना मिले, आप करते रहिए। ऐसा ये आपको मैं नहीं कह रही हूँ, यूनिवर्स कह रहे हैं, ईष्ट भगवान जी कह रहे हैं, क्योंकि रीडिंग ख़त्म होते होते मेरा थ्रोट चक्रा ब्लॉक हो रहा है। तो इस चलिए रीडिंग कंप्लीट करते हैं। आप अपने थ्रोट चक्रा पर भी काम कीजिए प्लीज़। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए, अपने ईष्ट ईष्ट से कनेक्शन ज़रूर बनाए रखिए और बहुत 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 आपको ईश्वर का आशीर्वाद है। गॉड ब्लेस you. और रीडिंग, यस रीडिंग अच्छी लगी हो या आप जो भी कुछ कहना चाहे कमेंट में आके ज़रूर बताइएगा और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा please. Thank you so much. God bless you. Radhe Radhe.